Hi friends, I am Madhu.
Hi friends and I am Rajat.
So friends, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आपके क्लास टेंथ बोर्ड एग्जाम में जो क्वेश्चंस आएंगे वो कहाँ से आएंगे, NCERT में से आएंगे या फिर किसी रेफरेंस बुक में से आएंगे। क्योंकि हमारे पास काफ़ी फ्रेंड्स के कमेंट्स आ रहे थे कि दीदी हमारे क्लास टेंथ के जो बोर्ड एग्जाम हैं उसमें जो क्वेश्चंस हैं वो NCERT वाले आएंगे या फिर किसी रेफरेंस बुक के आएंगे। तो काफ़ी कन्फ्यूजन थी, इसलिए आज हम ये वीडियो बना रहे हैं जिसमें हम आपको पूरा अच्छे से क्लियर कर देंगे कि आपके बोर्ड एग्जाम में क्वेश्चन कहाँ से पूछे जाएंगे। ठीक है। सो फ्रेंड्स, cbse ने हमें पूरा अच्छे से स्पेसिफाई कर रखा है, बता रखा है कि आपका जो बोर्ड एग्जाम का जो पेपर आएगा वो NCERT में से आएगा। अब NCERT में से आने का क्या मतलब है? इसका मतलब है कि NCERT में जो टॉपिक्स आप पढ़ोगे ना, जो कंसेप्ट्स आप अंडरस्टैंड करोगे, उनमें से क्वेश्चन आएगा। NCERT में से आने का ये मतलब नहीं है कि NCERT के जो क्वेश्चंस हैं वही आएंगे आपके एग्जाम में। NCERT में से आने का ये मतलब है कि NCERT के जो कंसेप्ट्स हैं उन्हीं में से क्वेश्चन पूछा जाएगा। अब क्वेश्चन आपसे कैसा भी पूछा जा सकता है, कहाँ से भी पूछा जा सकता है, ये बिल्कुल भी फिक्स नहीं है कि आपके क्वेश्चन कहाँ से आएंगे। ठीक है, बिकॉज हम काफ़ी फ्रेंड्स से सोचते हैं कि मैं NCERT के सारे क्वेश्चंस को रट लेता हूँ, मैं इस रेफरेंस बुक के सारे क्वेश्चंस को रट लेता हूँ, मेरा तो एग्जाम अच्छा चला जाएगा। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ठीक है, हमें इतना पता है कि NCERT के जो कंसेप्ट्स हैं उन्हीं में से क्वेश्चन पूछा जाएगा। ये फिक्स है कि NCERT के बाहर के कंसेप्ट्स में से क्वेश्चन नहीं आएगा। क्वेश्चन आपसे कैसे भी पूछा जा सकता है, हो सकता है किसी रेफरेंस बुक में से आ जाए। ठीक है, तो ये बिल्कुल भी फिक्स नहीं है। अब देखो, हमें इतना तो क्लियर है कि NCERT के कंसेप्ट में से ही क्वेश्चन पूछा जाएगा। आपने NCERT को अच्छे से समझ लिया तो आप क्वेश्चन को आंसर कर सकते हो। तो अगर NCERT के कंसेप्ट्स को ही हम समझ लेते हैं, हम क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर ही क्यों रहे हैं जब ये फिक्स्ड ही नहीं है कि क्वेश्चन कहाँ से पूछा जाएगा। ये हम क्वेश्चंस की प्रैक्टिस इसीलिए करते हैं बिकॉज कंसेप्ट को समझने के बाद उसकी प्रैक्टिस करने से उसकी हमें और अच्छी क्लैरिटी आती है, हमें ये क्लियर होता है कि हमें कंसेप्ट का आंसर बनाना कैसे है। ठीक है, तो क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करना बहुत इंपॉर्टेंट है। जब आपने NCERT के पूरे चैप्टर को समझ लिया, कंसेप्ट्स को अंडरस्टैंड कर लिया, तब आपको NCERT के जो पीछे बैक में क्वेश्चंस गिवन होते हैं उनको प्रैक्टिस करना है, एग्जाम्पल्स को प्रैक्टिस करना है, एंड फिर आप कोई रेफरेंस बुक भी ले सकते हो जिसमें से आप क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करोगे। क्वेश्चंस की प्रैक्टिस हम इसीलिए करते हैं ताकि हमारे कंसेप्ट और अच्छे से क्लियर हो जाए। ठीक है, ये फिक्स नहीं है कि क्वेश्चन कहाँ से आएगा। अब मैं आपको ये सैम्पल पेपर है आपका cbse ने जो रिलीज़ किया है साइंस का सैम्पल पेपर, उसमें से मैं आपको कुछ क्वेश्चन का एग्जाम्पल लेके दिखाती हूँ कि कैसे ये जो क्वेश्चन हैं ये NCERT में से आए हैं। तो देखो, ये आपका नाइन्थ क्वेश्चन है, observe the, uh, observe the experimental setup shown below, name the chemical indicated as X, That can absorb the gas which is evolved as a by product of respiration. तो अब ये जो क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन कहाँ से है? ये क्वेश्चन आपका जो चैप्टर लाइफ प्रोसेसेस है उसकी एक एक्टिविटी 6.2 में से ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो अगर आपने NCERT अच्छे से पढ़ी है, सारी एक्टिविटीज़ को समझा है, तो आप ये क्वेश्चन कर सकते हो। ठीक है, ये क्वेश्चन कहीं आपकी NCERT के बैक में या फिर किसी रेफरेंस बुक में नहीं है, लेकिन ये कंसेप्ट में से पूछा गया है, इतना तो हमें क्लियर है। ठीक है, तो इसी बा-, यही बात हम आपको क्लियर करना चाहते हैं कि आपको कंसेप्ट अंडरस्टैंडिंग पर ज़्यादा ध्यान देना है, क्वेश्चन कैसे भी कहाँ से भी पूछा जा सकता है। ओके, अब इसका आंसर क्या होगा? हम जानते हैं कि रेस्पिरेशन का बाय प्रोडक्ट कार्बन डाइऑक्साइड होता है, एंड कार्बन डाइऑक्साइड को कौन सा केमिकल यहाँ पर, अ, अब्जॉर्ब करता है? दैट इज, अ, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड। तो के ओ एच इसका आंसर होगा। ठीक है, तो सिंपल है। अब ये हम जानते हैं NCERT में गिवन है। देन अगला क्वेश्चन आप देख सकते हो, ये क्वेश्चन है आपके chapter number 9 heredity and evolution में से। क्वेश्चन में पूछा है कि if a tall pea plant is crossed with a pure dwarf plant then what percentage of F one and F two generation respectively will be tall. तो देखो, हम जानते हैं कि जब हम एक pure tall plant and pure dwarf plant को क्रॉस कर देते हैं तो एफ वन जनरेशन आती है जिसमें सारे के सारे टॉल प्लांट्स होते हैं, एंड देन फिर एक एफ टू जनरेशन आती है, उसके बाद एफ वन प्लांट्स के क्रॉस करने के बाद एफ टू जनरेशन आती है जिसमें से चार प्लांट्स में से एक शॉर्ट होता है, तीन टॉल होते हैं। तो आपको बताना है कि F one F two generation में टॉल प्लांट्स का क्या परसेंटेज होगा। तो देखो, एफ वन जनरेशन में चार प्लांट्स हैं एंड वो चारों के चारों टॉल हैं, तो टॉल प्लांट्स की परसेंटेज कितना हो गया? हंड्रेड परसेंट हो गया। एफ टू जनरेशन में से चार में से एक शॉर्ट है और तीन टॉल हैं, तो टॉल प्लांट का परसेंटेज कितना हो गया? सेवेंटी फाइव परसेंट हो गया। तो F one F two generation में टॉल प्लांट का परसेंटेज है हंड्रेड परसेंट, सेवेंटी फाइव परसेंट। तो इसका आंसर हो गया ऑप्शन नंबर डी। अब देखो, आपकी NCERT में ये कहीं गिवन नहीं है कि क्या परसेंटेज है, लेकिन ये बता रखा है कि F one F two generation में कितने टॉल प्लांट्स हैं, तो ये तो आप खुद ही बता सकते हो कि उनकी परसेंटेज क्या होगी। ठीक है, तो यहाँ से हमें क्लियर होता है कि आपने NCERT कंसेप्ट को अच्छे से समझा है तो आप क्वेश्चंस के आंसर कर सकते हो। अगला ही क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या गिवन है। यहाँ पर हमसे पूछा है observe the three figures given below, which of the following depicts tropic movement appropriately. तो ये ट्रॉपिक मूवमेंट दिखाई है, इनमें से कौन सा सही फिगर है ये आपको बताना है। तो देखो, एक प्लांट को हॉरिजॉन्टली लिटा दिया है। हम जानते हैं प्लांट का जो शूट वाला पार्ट होता है वो हमेशा सनलाइट मतलब ऊपर की तरफ ग्रो करता है, एंड जो रूट होता है वो हमेशा ग्रेविटी सॉइल की तरफ ग्रो करता है। तो इसमें से सही फिगर कौन सा है? ये ये आपका सही फिगर है। इसमें रूट नीचे की तरफ ग्रो कर रहा है एंड जो शूट है वो सनलाइट की तरफ। So the the figure C is correct. तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, ऐसा क्वेश्चन कहीं आपकी NCERT में गिवन नहीं है, लेकिन ये आपके कंसेप्ट पर बेस्ड है। तो हम आपको यही क्लियर करना चाहते हैं कि ये कहीं भी फिक्स नहीं है आपके कि क्वेश्चंस कहाँ से आएंगे। It will be based on the concepts which you have studied in NCERT। Okay, and अब रेफरेंस बुक की बात कर लेते हैं। सो
अब फ्रेंड्स देखो, काफ़ी फ्रेंड्स के ये भी कमेंट आते हैं कि रेफरेंस बुक कौन सी परचेस करें, कि जैसे कोई भी पब्लिशर की रेफरेंस बुक है या फिर R D Sharma, R S Agarwal, कौन सी बुक हमें परचेस करनी चाहिए।
फ्रेंड्स, आप इस चीज़ का ध्यान रखो कि कोई भी क्वेश्चन हो, चाहे वो रेफरेंस बुक में से हो आप या फिर आप NCERT में से क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करो, चाहे एग्जाम्पल में से कर रहे हो, आप क्वेश्चंस को उस वे से प्रैक्टिस करो कि जो आपका कंसेप्ट है वो स्ट्रांग होता जा रहा है। आपको इस तरह से नहीं, आपको रटना नहीं है क्वेश्चंस को, NCERT के क्वेश्चन को रटना नहीं है। कोई रेफरेंस बुक है, कोई ऐसे रेफरेंस बुक है भाई इसमें से सारे क्वेश्चन आने वाले बोर्ड एग्जाम में, ऐसा कुछ नहीं होता है, ठीक है। ऐसा आपको रटना नहीं है किसी भी क्वेश्चन को। आप जो भी क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हो उससे आपका जो कंसेप्ट जो अप्लाई हो रहा है वो और स्ट्रॉन्ग होता जा रहा है, ठीक है। You have to change the mindset. आपका माइंडसेट ये होना चाहिए कि आप अपने कंसेप्ट को और स्ट्रॉन्ग करते जा रहे हो।
हाँ फ्रेंड्स, देखो हम काफ़ी फ्रेंड्स से सोच लेते हैं कि मैं इस रेफरेंस बुक के सारे क्वेश्चंस को याद कर लेता हूँ, हो जाएगा। ऐसा नहीं है। रेफरेंस बुक बस क्वेश्चंस की प्रैक्टिस के लिए, ठीक है। कंसेप्ट तो आपको अंडरस्टैंड करना ही होगा, ठीक है।
बिल्कुल।
तो अब class टेंथ आपकी बोर्ड की क्लास है, बोर्ड एग्जाम होंगे एंड जो CBSE पेपर बनाएगी उसमें क्वेश्चंस को आपको खुद ही आंसर करना पड़ेगा। सो कंसेप्ट की अंडरस्टैंडिंग पूरी अच्छी होनी चाहिए। ओके, सो अभी से आपको अपनी कंसेप्ट की अंडरस्टैंडिंग पर ध्यान देना है, so so that you can score well in your board exams also. Okay, so I hope आपको ये पूरी कन्फ्यूजन अच्छे से क्लियर हो गई है कि क्वेश्चंस कहाँ से आएंगे। तो इसका आंसर है कि कुछ भी फिक्स नहीं है, ये हमें पता है कि NCERT के कंसेप्ट में से आएंगे, simple. Okay, so that's all for this video. We hope कि आपको ये वीडियो यूजफुल लगा होगा। Thank you so much.